हमारी सौम्या थोड़ी इंपल्सिव है, थोड़ी मूडी है, पर I am sure जिस लड़के को इसने पसंद किया होगा ना वो बहुत अच्छा होगा। लेकिन फिर भी आपकी राय मिल जाती तो बस मैं यही जानना चाहता हूं कि
Mangal Laxmi serial के आने वाले एपिसोड में यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि भाई हमारी लक्ष्मी जो है इस बार काफी ज्यादा खुश है, क्योंकि यहाँ पर गायत्री ने उसे सोमवार का व्रत करने के लिए कहा है और उसका सावन का पहला व्रत है, उसकी शादी के बाद उसका पहली फेस्टिवल है ये, और हमारी लक्ष्मी जो है काफी खुश है इस चीज को लेकर।
सौम्या की पसंद पर हम भरोसा कर सकते हैं ना?
या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि सौम्या कुछ ज्यादा ही भरोसा कर रही है उस पर? I mean, लड़का अच्छी फैमिली से तो बिलोंग करता है ना।
देखिए, हमारी सौम्या बहुत सिंपल सी लड़की है और
और यहाँ पर हमारी गायत्री ने उसे ऑर्डर दिया है कि उसे कोई भी कसर नहीं छोड़नी है इस फेस्टिवल को पूरा करने के लिए, इस त्योहार को मनाने के लिए। और यहाँ पर गायत्री ने कहा है कि हमारी लक्ष्मी को अपने हाथ से दिए बनाने होंगे। और यहाँ पर लक्ष्मी बड़े ही प्यार से, बड़े ही मेहनत से दिए बना रही होती है।
लगने में लगता है कभी कभी तेज तरार है, लेकिन ये फैसले लेने में बहुत जज्बाती हो जाती है। बस मैं यही चाहता हूं कि वो लड़का इसे खुश रख सके।
पापा, आप भी कैसे सवाल कर रहे हैं, बोर कर रहे हैं आप इन्हें।
अरे नहीं सौम्या, पेरेंट्स की एंजाइटी को समझते हैं ये। क्यों मिस्टर?
लेकिन भाई कहानी में एक विलन है, जहां हम हर एक कहानी में विलन होता है, और यहाँ पर हमारी लक्ष्मी की कहानी में जो विलन है वो कोई और नहीं बल्कि कार्तिक की अपनी बुआ जी है। और यहाँ पर बुआ जी जो है वो बार बार सबके बीच में खोट डालने की कोशिश कर रही है और यहाँ पर सबके बीच वो नफरत फैलाने की कोशिश कर रही है।
I am sorry, लेकिन मुझे निकलना पड़ेगा। I have a meeting. In fact एक दो मीटिंग्स लाइंड अप हैं, लेट नहीं हो सकता। मैं फिर कभी आप लोगों से मिलता हूँ।
देखा पापा, मैं इसी कमिटमेंट और डेडिकेशन की बात कर रही थी। वो एक भी मीटिंग के लिए लेट नहीं जाते कभी।
और इस बार वो अपने इस चाल में कामयाब होती है या नहीं तो आने वाले एपिसोड में ही देखेंगे हम। फिलहाल यहाँ पर एपिसोड में ये भी देखने को मिल रहा है कि भाई ईशाना की इस घर से छुट्टी हो गई है। जी हाँ, यहाँ पर अब आदित्य को और सभी घर वालों को पता चल गया है कि ईशाना जो है उनसे झूठ बोलकर, ये वो बोलकर गई थी कि वो भाई प्रोजेक्ट करने जा रही है नेहा के घर, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। वो झूठ बोलकर दूसरी तरफ सौम्या के घर गई है डांस प्रैक्टिस के लिए। उसके स्कूल में डांस कॉम्पिटिशन है जिसमें उसे और उसकी माँ के साथ उसे डांस करना है। और यहाँ पर वो झूठ बोलती है कि वो नेहा के घर प्रोजेक्ट करने जा रही है, और जबकि वो वहां दूसरी तरफ सौम्या के घर पहुंच चुकी है डांस प्रैक्टिस के लिए। और यहाँ हम देख रहे हैं कि भाई आदित्य के सामने सच्चाई आ गई है कि ईशाना ने झूठ कहा था, और इस बार आदित्य गुस्से में आकर ईशाना को हमेशा हमेशा के लिए हॉस्टल छोड़कर आता है। और यहाँ पर घर वाले शौक में आ जाते हैं और मंगल बार बार आदित्य के पैर पड़ते हुए नजर आ रही है, उसे बार बार कह रही है कि मुझे मेरी ईशाना वापस चाहिए और आपको इस बार ईशाना को वापस लाना ही होगा। तो आपको बता दें कहानी में यहाँ पर एक ट्विस्ट आने वाला है, जहाँ पर हम देखेंगे कि भाई काफी धोखे से यहाँ पर सौम्या जो है आदित्य को कैफे में बुलाती है और इस बार हमारी सौम्या मैडम जो है वो आदित्य को अपने माँ बाप से मिलवाने वाली है और यहाँ पर उसकी शादी की बात भी चलने वाली है। तो दोस्तों आने वाले एपिसोड में देखना काफी मजेदार होगा कि क्या इस बार सच में आदित्य सौम्या से शादी कर लेगा या फिर नहीं।